आज आम आदमी पार्टी के जितने कांसलर्स जीत के आये हैं उन सब लोगों के साथ मीटिंग हुई सब लोगों के साथ अच्छा इंटरेक्शन हुआ और उन्हें एक ही मेसेज मैंने दिया है कि आपको बहुत इमांदारी से काम करना है जिस तरह से भारतिय जंता पार्टी का पंदरा साल का शासन पूरी तरह से भ्रष्टाचार में लिप्त था और उनके कई कांसलर जो है वो आम आदमी से काम कराने के पैसे लेते थे जंता ने उसके खिलाफ गुसे में आके आम आदमी पार्टी को वोट दिया आम आदमी पार्टी के खिलाफ इन्होंने इतने शड रचे हमारा रारा के ह मारा कवे सब्सक्राहे जूठे जूठे वीडियो जूठे जूठे चिटिए जूठे आरव सारि एज लगाई गई लेकिन उसके बावजूध भी जंता थे उन पर भरोसा नहीं और जनता ने का नहीं, ये लोग इमानदार लोग हैं, ये कट्टर इमानदार हैं, हम इनको वोट देंगे, तो आज मैंने सभी काउंसलर्स को कहा कि आपको इस भरोसे को अगले पांच साल में और सुद्रड करना है, आपने अपने आचरन से और अपने काम से जनता का विश्वास जीतना है, और दूसरा बड़ी विनमरता के साथ सबसे पेश आना है, गुस्सा नहीं करना है, किसी से भी नाराज नहीं होना, और तीसरी चीज सबके काम करने हैं, चाहे कोई बीजेपी का हो, चाहे कोई का काम सबके करने हैं, हमें सबका दिल जीतना है, एक दिन ऐसा तो क्या ये माना जाए कि सक्ट एक्शन लेंगे अगर कोई ऐसा करता है तो हम तो लेंगे ही लेंगे हम तो सक्ट एक्शन लेते भी हैं और लेंगे भी मैंने सब को ये कहा कि अगर आप सोचो कि आपने पैसे लिए और किसी को पता नहीं चला सबसे पहले तो उपर वाले को प Avatarabad होता है इतनीündenामी होती है दूसरी तरह अगर आप इमांधारी से काम करते हो तो इतनी फिजत मिलती है इतना सकून मिलता है दिल की शान्टी मिलती है तो मैंने सब को यह का कि mukha कि इमांधारी से काम करूब ह। हाँ वो चार दिल्ली को चार पार्ट में बाट दिया क्यूंकि नए-ने काउंसलर्स हैं उनको कई लोगों को पता नी चलेगा ये काम करवाने के लिए कहां जाएं प्रक्रिया क्या होती है प्रिसीजर क्या होती है और वो सीधे मुझे फोन करनी सकते है उनको यह समझ ने आए वो यह दिखाता है कि उनके नंबर्स भी नहीं और उसके बावजूद भी वो कह रहें कि अपना मेर बनाएंगे तो जाहिर तौर पे सब को बताएं कि कैसे बनाएंगे यह तो सही नहीं है जल्दी कर देंगे अभी तो डेट भी नहीं आई उसकी तो जल्टेट कांग्रेस के वो तो बताएंगे उनसे पूछिए कैसे हो गया उन पर क्या प्रेशर आया क्या नहीं है तो सक्से सक्त कारवाई करेंगे और जब से आमादमी पार्टी की सरकार आईए बड़े स्तर के उपर बहुत बड़े-बड़े गैंक्स्टर पकड़े गए हैं पंजाब के अंदर औ लोग काम कर रहे थे वो सब पकड़े गए हैं तो इसकी खिलाब भी सक्से सक्ट एक्शन लिया जाएगा अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेर जरूर करें और हाँ हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें तो जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे हैं यूस 24